नमस्कार, देख रहे हैं आप SPN9 news और मैं हूं आपके साथ प्रतीक मिश्रा। एप्पल ने हाल ही में iPhone SE 2020 को बाजार में लॉन्च किया है। जहां नया iPhone चार्ज में बना हुआ है, वहीं कंपनी ने अपने नए और पुराने दोनों iPhone यूज़र्स को अलर्ट पे किया है। इस अलर्ट में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि iPhone यूज़र्स को सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि कंपनी ने एक बड़े पैमाने पर iOS security whole की पुष्टि की है, जो कि लगभग हर iPhone को प्रभावित करता है। सामने आई एक रिपोर्ट में जानकारी दी गई है कि iPhone में आए इस बग का फायदा उठाकर हैकर्स डिवाइस को हैक कर सकते हैं। ऐसे में लाखों यूजर्स की प्राइवेसी पर खतरा मंडरा रहा है। फोर्ब्स की रिपोर्ट में जानकारी दी गई है कि सिक्योरिटी फर्म ZecOps का दावा है कि iOS 6 और इससे ऊपर के वर्जन पर चलने वाला प्रत्येक iPhone रिमोट अटैक्स के लिए असुरक्षित है। वहीं अब एप्पल ने भी इसकी पुष्टि कर दी है। ज़ैकोपिस का कहना है कि इस बग के बारे में एप्पल को मार्च में बता दिया था, लेकिन कंपनी ने इस पर कोई गंभीरता नहीं दिखाई। इस बग के कारण यूजर्स का निजी डाटा चोरी होने का खतरा है। इसके लिए हैकर्स को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, क्योंकि iPhone के बैकग्राउंड में खुले हुए ऐप्स का इस्तेमाल करके डेटा को हैक किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक ज़ैकोपिस का कहना है कि iOS की पुरानी जनरेशन की तुलना में iOS 13 पर अटैक करना आसान है। उदाहरण के लिए ज़ैकोपिस बताता है कि iOS 12 में अटैकर्स को ईमेल ओपन करने के लिए iPhone यूज़र्स की आवश्यकता होती है, जबकि iOS 13 में बैकग्राउंड में ओपन मेल ऐप से अटैक किया जा सकता है। एप्पल ने अब पुष्टि की है कि नए iOS 13.4.5 beta में इस खामी को दूर करने में कामयाब रहा और ऐसा लग रहा है कि कंपनी अब अपनी रिलीज में तेजी लाएगी। रिपोर्ट में जानकारी दी गई है कि iOS 12 version में जीरो क्लिक और मेल ओपनिंग की सुविधा उपलब्ध है। ऐसे में ईमेल को हैक करके अटैकर ईमेल को लीक, मॉडिफाई करने के अलावा उसे डिलीट भी कर सकता है, जबकि कुछ मामलों में यह पूरी तरह से डिवाइस को एक्सेस करने की अनुमति देता है, लेकिन अभी तक इसकी पुष्टि नहीं की गई है। एप्पल का कहना है कि बग को ठीक करने के लिए ज़रूरी अपडेट तैयार कर लिया गया है और आने वाले कुछ दिनों में इस बग को फिक्स करने के लिए सिक्योरिटी पैच शामिल किया जाएगा, जिसे ग्लोबली सभी यूजर्स तक मुहैया करा दिया जाएगा। SPN9 news के लिए प्रतीक मिश्रा की रिपोर्ट के लिए।